जय माता दी दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? दोस्तों, हमारे चैनल से जुड़ने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर दें और पास में दिए गए बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर दें। दोस्तों, जैसा कि आप सभी जानते हैं, मई माह की शुरुआत हो चुकी है और मई के महीने में तीन राशियों की किस्मत चमकने वाली है। यानी तीन राशि के जातकों के लिए मई का जो महीना है वो वरदान साबित होने वाला है। दोस्तों, मई का महीना इस बार काफ़ी खास रहने वाला है। सबसे महत्वपूर्ण ग्रहों में से एक देवताओं के गुरु देवगुरु बृहस्पति राशि परिवर्तन करने वाले हैं एक मई को। 10 मई को बुध मेष राशि में प्रवेश करेंगे और 14 मई को सूर्य वृषभ राशि में। वहीं शुक्रदेव 19 मई को वृषभ राशि में प्रवेश करेंगे। इसके साथ ही मीन राशि में राहु और मंगल की युति भी बनेगी। तो ग्रहों के जो ये शुभ संयोग बने हुए हैं, गजलक्ष्मी, शुक्रादित्य, गजकेसरी और भी कई महत्वपूर्ण योग इस समय बने हुए हैं, जिसकी वजह से तीन राशि वाले जातकों के जीवन में अपार खुशियां आने वाली हैं। तो आइए जानते हैं कौन सी हैं वो तीन राशियां। पहली राशि है सिंह राशि। दोस्तों, दसवें भाव में गुरु बैठकर इस राशि के जातकों को खूब लाभ दिलाएंगे। दसवें भाव को प्रसिद्धि, लाभ और पहचान का भाव माना जाता है, इसलिए इस राशि के जातकों को खूब धन लाभ होगा, अचानक से धन लाभ होगा और कई मामलों में अच्छे नतीजे हासिल होंगे। दूसरी राशि है कुंभ राशि। कुंभ राशि के लग्न भाव में शनि विराजमान है। इसके साथ ही चौथे भाव में गुरु विराजमान रहेंगे। इसके बाद शुक्र और सूर्य भी इसी भाव में आ जाएंगे, जिसके वजह से इनके जीवन में खुशियों का आगमन होगा और तरक्की के रास्ते इनके लिए खुलेंगे। पारिवारिक समस्याओं से निजात मिलेगी। तीसरी राशि है वृषभ राशि। गजलक्ष्मी शुक्रादित्य योग के निर्माण से इन्हें भाग्य का पूरा साथ मिलेगा, धन धान्य में बढ़ोतरी होगी और लंबे समय से जो प्रोजेक्ट अटके हुए थे, डील्स अटकी हुई थी, उन्हें फिर से रफ्तार मिलेगी। करियर में खूब मान सम्मान और सफलता प्राप्त करेंगे। तो दोस्तों, ये थी वो तीन राशियां जो मई के महीने में खूब लाभ कमाने वाली हैं। तो दोस्तों, ऐसी ही और अधिक जानकारी के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कर दें। धन्यवाद।